गुड बॉनिंग दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको साथ ऐसे शांदार तरीके बताने वाला हूँ जिनको अगर आप फोलो करोगे तो मैं गारंटी लेता हूँ 100% आपका विजनिस इजिली गुरो होगा सो बने रही है इस वीडियो के साथ क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है और वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि जिससे आपका एक network बन जाता है यानि नए नए लोगों से आप मिलते हो और जिनको आप future में business opportunity के बारे में बताते हो जिससे आपका business धीरे धीरे grow करता है और अगर आपको एक successful networker बनना है तो आपको prospecting skills में command बनानी पड़ेगी और अगर आपके पास नए लोग होंगे नए connection होंगे मतलब एक चोटा सा network होगा जिसको अपन friend circle भी बोल सकते हैं तो आप easily उनके साथ इस business को share कर सकते हो हम prospecting online भी कर सकते हैं वह offline भी कर सकते हैं यानि दोस्तो हम इन दोनों तरीकों से prospecting कर सकते हैं और दोस्तो जितना time आप social media पर waste करते हो वो waste ना करके आप इसके थूरू prospecting भी कर सकते हो और आप लोगों को job वे business के बारे में समझा सकते हो कि दोनों में क्या difference होता है और आपको लोगों को business की power समझानी है कि हम किस परकार business से कम समय में अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं दोस्तो इस परकार आप prospecting online वे offline कर सकते हो दूसरा तरीका है invite जब आप prospecting कर लेते हो तो आप invite करते हो उन लोगों को जिनसे आपने relation वे connection बनाए थे उनको आप zoom meeting पर बुला सकते हो सेमिनार में बुला सकते हो CNT में बुला सकते हो लेकिन lockdown में सेमिनार वगेरा नहीं हो रहे है इसलिए आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा prospect को इस zoom meeting पर बुला सकते हो जिसमें आपके applyne होते हैं जो इस business में सफ़ल हो चुके हैं वो उन लोगों के doubt किलियर करते हैं वो लोगों को business opportunity के बारे में समझाते हैं इसलिए आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा prospect को ज़्यादा से ज़्यादा guest को zoom meeting में जरूर बुलाएं जिससे कि आपका business तेज रफस्तार से ग्रो होगा लोगों के doubt भी clear होंगे तीसरा तरीका है presenting इस तरीके में आपको लोगों को company के product के बारे में plan के बारे में वो company की जो भी information है वो आपको पता होनी चाहिए जिसके थुरू आप सामने वाले guest को business opportunity समझा सको जिससे उसके doubt किलियर हो और अगर आपने newly join किया है यानि अभी अभी waste tease में join हुए हो तो इस condition में आप अपने applying की help ले सकते हो जिससे सामने वाले person के doubt किलियर हो और दोस्तो presenting में आपको company की profile company के rules qualification condition, company के product company का plan ये सारी चीजे आपको सामने वाले person को समझानी है और उसके जितने भी doubt है वो doubt किलियर करने है अगला तरीका है follow up basically follow up से आप अपने prospect के जो भी doubt है, जो भी confusion है वो किलियर करते हो दोस्तो जैसे ही आपने उनको presentation दी उसके 24 गंटे के अंदर अंदर आपको follow up करना है आपको सामने वाले person को company के achievers के बारे में बताना है top earners के बारे में बताना है basically follow up में आप लोगों के doubt किलियर करते हो उनके vision किलियर करते हो कि उन्हें क्यों network marketing करनी चाहिए और दोस्तो आपको follow up करते समय एक चीज़ ध्यान में रखनी है अगर कोई car lover है यानि जिसके सपने बहुत बड़े हैं उसको आप company में car achievers के बारे में बता सकते हो जैसे सिवम सर, पंकस सर कि किस परकार ये लोग बहुत छोटी उमर में और बहुत कम समय में वेस्टी से luxury car maintain कर रहे हैं और एक चीज़ ध्यान रखिए कि जो आपकी sale convert होने वाली है वो आपके follow up के उपर depend करती है तो आपको follow up के उपर command बनाना बहुत ज़रूरी है पांचवा तरीका है closing यानि दोस्तो आपने invite भी कर दिया follow up भी कर दिया वो presentation भी कर दिया सब चीज़े आपकी clear हो गई उसके बाद होती है closing closing में आप final close करते हो अपनी sale को आप उनकी joining डालते हो उनको product purchase करवाते हो दोस्तो closing सबसे important skills है अगला तरीका है training जैसे ही आपके prospect ने आपके साथ business start कर दिया उसके बाद आपको उनको training देनी है company profile के बारे में बताना है business plan के बारे में बताना है आपको खुद को उनको training देनी है proper planning करनी है कि किस परकार उनको कितना business करना है product के बारे में बताना है product के lab के बारे में बताना है तो दोस्तो simple सा तरीका है कि आपको इन सब चीजों के बारे में उसको समझाना है यानि उसके doubt clear करने हैं और आपको अपना business grow करने के लिए training पर ज़्यादा से ज़्यादा focus करना पड़ेगा और सबसे last तरीका है promoting दोस्तो network marketing पर्मोट करने का business है जैसे दोस्तो आपने कोई movie देखी और वा movie अच्छे लगने पर आप 10 लोगों को नहीं बताऊगे तब तक वो आपको हजम नहीं होगी और दोस्तो सेम यही काम आपको network marketing में करना है यानि आपको इस business को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ share करना है product को promote करना है meetings promote करनी है आप zoom meeting की link भी लोगों को share कर सकते हो दोस्तो network marketing में promoting system बहुत important role play करता है क्योंकि promote करने से ही आपका business ग्रो करता है तो दोस्तो यह तेवा साथ परकार जिनको follow करके आप अपने business को easily ग्रो कर पाऊगे और वाकई में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को वह डाउन लाइन को share करो वह वीडियो को like करो और चैनल को subscribe करना मत बूलना मिलते हैं अगले वीडियो में Thank you, wish you wealth